मिंकू जन्दी से चल मेरे साथ अज पार्क में मेरे गालफेंड से मिलने वाला हूँ आरे तुन्हें गालफेंड काप पड़ा लिया फेस्बुक पर मिली है अज पहली बार मिलने जा रहा हूँ बहुत ही आमीर लड़की है चल चलते हैं लेकिन मामी पापा को क्या बताएगा उन्हें बाता निखी क्या जरुरत है बाता देंगे कि हम त्यूशन जा रहा है आरे तुम दोनों क्या फुशर फुशर कर रहे हो कुछ नहीं हम तो त्यूशन जा रहे है हा मम्मी बिल्कुल भी किसी लार्की के साथ नहीं मिलने जा रहा हूं और पार्क में तो गल्टी से भी नहीं जाएंगे अरे गाधे चुप हो जा मम्मी हम जाल्दी वापस आजाएंगे अब चिंता मत करना आरे भाई तेरी आमीर लार्की कहा पर है का तक आएगी लगता है हेलिकाप्टर लांड करने के लिए उसे जागा नहीं मिल रहा है आरे मापकर दो टिंकु आने में थोरे देर हो गई आरे वो टिंकु नहीं वो मेरा भाई मिंकु है टिंकु तो मैं हूँ इधर देखो अच्छा तुम दोनों भाई हो बिल्कुल एकजे से लगते हो हाँ हाँ बहुत खुब सूरत है ना हम दोनों खुब सूरत तो नहीं बता है मैंने एकजे से भिखारी लगते हो अच्छा मैं चलता हूँ तू अपने गालफिन के साथ बात कर तु कहा जा रहा है यहाँ पर बैट मुझे एकला शोड़के मत जा वसे तो मैं बहुत जादा आमिन हूँ मेरे पास सब कुछ है और किसी सीज की कामी नहीं है वसे तुम क्या करते हो मैं अभी नौकरे धोनने की काम कर रहा हूँ अच्छा मतलब बेकर हो और भीकारी भी बापके पेशे से सब रहे हो ऐसी बत नहीं है तुम्हें जो भी चाहिए मैं तुम्हें सब कुछ दे सकता हूँ बताओ तुम्हें क्या चाहिए क्या चाहिए, क्या चाहिए, वश्य तो मेरी जिन्देगी में किसी सीज की कमी नहीं है, मेरे पास हेलिकाप्टर है, दो प्लैन है, ट्रेन भी है, लेकिन मेरे पास स्कूर्टी नहीं है, एक स्कूर्टी खरित कर दोगे अरे अभी तो कहा तुम्हारे पास किसी चीज की कामी नहीं है अब मैं तुम्हें इसकूर्टी कहा सेला कर दू मैं तो अभी नौकरी भी नहीं करता पहले कम कर लूँ फिर खरित कर दूँगा अच्छा ठीक है तुम्हारा जो साइकल है वही मुझे दे दू नहीं वो साइकल नहीं दे सकता पापा बहुत मारेंगे निकु तू भी कुछ बताना हाँ भाबी हमारे पिता दीब बहुत ही ज्यादा जलिम है वो हम दोनों को मारेंगे कुछ दिन पेहले किल्कु को मार मार के उसके हाट डी टोड़ दे थी बाभी मत बोल मुझे तुम दुनों को यहाँ हालत है पता नहीं कैसे करीब आज आते हैं तुम भी नहीं हो कहती हो कि आमिर हो फिर से एक साइकल के लिए भीग मंगती हो चलो चलो मैं भी तुम्हारे तरा भीखरी लार्की के सथ कोई रिष्टा नहीं रखना चाता है भाई तेरे किसमत में तो कोई लार्की है नहीं सोब दे और घर चल हाँ तु सही कहा है चल घर जा के पापा से पैसे मंगते है और माम्मी की डाठ खाते है